देखो भाई, Monkey Man movie इंडिया में क्यों रिलीज नहीं किया गया इसका मुझे दुख है, क्योंकि यार मूवी में ऐसा कुछ मुझे लगा नहीं कि इसको बैन किया जाना चाहिए था और मूवी ऑडियंस ज़रूर पसंद करती, इसको एक्सेप्ट करती और देखती भी, और अच्छा खासा ये बिजनेस भी कर सकता था मूवी इंडिया के अंदर, लेकिन ऐसा नहीं हुआ यार। पता नहीं क्या कॉन्फ्लिक्ट है, क्यों बैन किया गया, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है। चलिए ये सब तो अलग बातें हैं, लेकिन मूवी कैसी है उसके बारे में बात कर लेते हैं। मूवी एक रिवेंज एक्शन ड्रामा मूवी है जिसमें हीरो को अपनी माँ के मौत का बदला लेना है, ये स्टोरी है। हीरो का जो काम है भाई एक नंबर है, डेडिकेशन और उसका मेहनत दिखता है, नजर आता है Dev Patel का अच्छा काम किया है भाई ने। मूवी का नाम Monkey Man क्यों रखा, ये मूवी देखने के बाद मुझे ये समझ में आता है कि नाम और कुछ और रखा जा सकता था, लेकिन यही नाम क्यों रखा। मुझे लगता है कि एक पॉइंट मुझे नजर आता है, क्योंकि बचपन में उसकी माँ जो है बजरंगबली के बारे में, हमारे जो लॉर्ड भगवान है बजरंगबली, उनके बारे में, उनकी शक्तियों के बारे में, उनके काम के बारे में, उनकी अच्छाइयों के बारे में बताती हैं। तो शायद वहीं से वो ये नोटिस करता रहता है बच्चा, और एंडिंग तक मूवी में सब कुछ आपको समझ में आता है, बीच बीच में दिखता रहता है बजरंगबली का सीन और बचपन का सीन। तो बस यही एक कनेक्शन नजर आता है। और बाकी जो मास्क वाला सीन, मुझे नहीं लगता ये बजरंगबली से कहीं जोड़ रहा था ये इसको, क्योंकि मास्क वो इसलिए लगाता होगा जब वो रिंग में जाता है तो अपना फेस वो छिपा करके लोगों से फाइट करता है, मुझे ऐसा लग रहा था। और वो हारता है और हारने के पैसे लेता था, फेस नहीं दिखाता था। अब ऐसा क्यों है ये मुझे समझ नहीं आया। और कहीं भी मास्क का इस्तेमाल नहीं किया गया, बस रिंग के अंदर ही मास्क दिखता है भाई। तो इसका मतलब तो यही हुआ कि वो मास्क केवल अपने फेस को छिपाने के लिए ही लगाता था। देखो यार, शूटिंग जो है मुंबई की गलियों में, धारावी की गलियों में शूटिंग किया गया है, मुझे ऐसा दिख रहा था उसमें। ठीक है, शूटिंग अच्छा से किया है इन्होंने, और जो एक्शन सीन वहाँ पर क्रिएट किए गए हैं वो भी अच्छा है। एक जगह सीन दिखाता है सेक्स करते हुए दो लोगों के बीच, वो सीन हटा देना चाहिए था, वो नहीं होता तो मूवी का कुछ घंटा फर्क नहीं पड़ता था, लेकिन क्यों डाला फालतू में, ये मुझे बहुत बुरा लगा। हेलीकॉप्टर का सीन भी नहीं रहता तो सही था, क्योंकि गोली नीचे से ही मारी जा सकती थी। धारावी के ऊपर यार हेलीकॉप्टर चलाना अच्छी बात नहीं, थोड़ा अटपटा लग रहा था। खैर हेलीकॉप्टर से गोली मारता है तो कहीं ना कहीं ये कनेक्ट हो जाता है। उसके बाद किन्नरों का सीन दिखाई देता है। ये किन्नर लास्ट में इसकी रिवेंज लेने में, इसको बदला ही, विलन से बदला लेने में सहायता करते भाई, क्योंकि ये इनकी मदद करता है पैसों से। विलन की बात करें तो विलन का ज्यादा सीन आपको मूवी में नहीं दिखेगा, बस दो तीन जगह पे वो दिखेगा, वो भी कब, जब इसको फाइट करना होता है, हीरो को बदला लेना होता है। विलन को पुलिस बना बताया गया है, पुलिस वाला रोल दिखाया गया है, तो पुलिस की वर्दी में वो दिखता ही नहीं है, बस वो बचपन के सीन में ही दिखाया है जब वो उसकी माँ को मारता है। उसके बाद से आपको कहीं मूवी में वर्दी पहने हुए नजर नहीं आएगा वो। मेरे कहने का मतलब उसको जरूरी नहीं था पुलिस बनाना, नहीं भी होता तो भी चल जाता काम। एक और विलन है भाई जिसका नाम बाबा शक्ति, उसका नाम नहीं पता मुझे, बाबा शक्ति इतना उसका करेक्टर दिखाया गया है, तो वो एक पॉलिटिकल एंगल की तरफ जाता है उसका करेक्टर। तो एक पॉलिटिशियन है और एक बाबा भी है, तो काफ़ी घटिया व्यक्ति है। तो उसका जो सीन है वो मुझे फालतू लगा, उसको मूवी में पता नहीं क्यों डाला, बेकार में रहना नहीं चाहिए था। तो ठीक है, मूवी का यार 80% लैंग्वेज इंग्लिश में चलता है, कहीं ना कहीं हिंदी ऑडियंस को ये दिक्कत हो सकती है समझने में लैंग्वेज, तो एडजस्ट तो करना पड़ेगा भाई। लेकिन मूवी आपको शुरू से ही और शुरू से लेकर लास्ट तक समझ में आ जाती है कि मूवी में क्या हो, होने वाला है और क्यों हो रहा है। मूवी का 90% सीन हीरो के फेस के ही सामने कैमरा घूमता रहेगा। कुछ कुछ चीज़ें जो है उसमें अलग दिखाई गई हैं, लेकिन हीरो के आसपास उसके इर्द गिर्द ही पूरी मूवी चलती रहती है। मूवी में एक्शन सीन जब होता है तो एक जगह ऐसा सीन भी आता है जब वो विलन की जो वाइफ है, जिसका करेक्टर एक खड़ूस टाइप का है, गाली गलौज बहुत करती है वो, उसको मारने का तरीका जो था वो मुझे पसंद ही नहीं आया। मूवी में हीरो के अपोजिट कोई हीरोइन नहीं है भाई, एक माँ और बेटे की कहानी है, तो इसमें कोई जरूरत और कोई सेंस नहीं बनता कि इसमें किसी हीरोइन का रोल डाला जाए। ये चीज अच्छा है। तो ये तो रहा भाई हमारे तरफ से मूवी का रिव्यू, और आपने अगर मूवी देखी हो तो हमें कमेंट करके बताइए आपको कैसी लगी। नहीं देखी है तो भाई किसी ना किसी तरह से आप देख लो, मूवी अच्छी है। आप इसको मिस करते हो तो मेरे हिसाब से तो आप ठीक नहीं करते, आपको देखना चाहिए मूवी। तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।